में जॉब रिक्वायरमेंट निकला है 2023 में, तो किस तरीके से आवेदन करना है सारी जानकारी मैं इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जिसमें आपको 22,500 पर मंथ सैलरी मिलने वाला है और आपको रहने की भी फैसिलिटी मिलने वाली है, कैंटीन की फैसिलिटी मिलने वाली है, पीएफ ईएसआई की भी फैसिलिटी ये कंपनी में मिलने वाली है। आपके लिए एक सुनहरा मौका है इस कंपनी में जॉब पाने के लिए। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो फ्रेंड ऐसे ही हम जॉब वैकेंसी के वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे और हमारे यूट्यूब चैनल और वेबसाइट पे हम अपलोड करेंगे। ये सारी कंपनी की जॉब वैकेंसी APPLY करने के लिए आप गूगल पे सर्च करेंगे ITI job बेटा, आपको पहले नंबर पे वेबसाइट देखने को मिलेगी, वहाँ से आप सारी कंपनी की वैकेंसी के अपडेट देख सकते हो। कभी कभी बार हम सबसे फ्रेंड वीडियो सारी कंपनी के वीडियो अपलोड करना पॉसिबल नहीं होता है, उस टाइम पे हम इस वेबसाइट पे ही सारी पोस्ट अपलोड कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे आप ओपन करेंगे तो आपको BKT टायर का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे भवानी का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, हेवल्स कंपनी का, ऑटोमोबाइल कंपनी का, यहाँ पे फार्मा कंपनी का, टाटा ऑटो कंपनी, हर कंपनी की वैकेंसी आपको इस वेबसाइट पे देखने के लिए मिल जाएंगी। तो हम अभी बात करते हैं BKT टायर जो कि भुज में जो प्लांट है वहाँ पे डिप्लोमा के डीईटी की पोस्ट पे वैकेंसी निकला है, जो कि यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका 10वीं पास होना चाहिए, उसमें 16 प्लस आपका एसपीआई होना चाहिए। आपने गवर्नमेंट राजस्थान मतलब कि आप ओनली फॉर राजस्थान कैंडिडेट ही इस जॉब के लिए अलाउ है। यहाँ पे लाइव में आपका एक भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे ट्रेड की बात करें तो डिप्लोमा मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल आपका ट्रेड है, तभी आप इस जॉब के लिए आवेदन कर सकते हो। यहाँ पे हम पासिंग ईयर की बात करें तो लेटेस्ट पास आउट मतलब 2023 ही के जो बेंच वाले पास आउट कैंडिडेट है वही लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आगे हम बात करें तो आपकी एज 18 से 23 के बीच में होनी चाहिए, तभी इस जॉब के लिए आप APPLY कर सकते हो। जॉब लोकेशन भुज गुजरात आपका रहने वाला है। यहाँ पे सैलरी की बात की गई है 22,500 आपकी सैलरी रहेगी। अगर आप कंपनी के रूम पे रहते हो, हो तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, लेकिन अदर मतलब कि उसी शहर में कहीं भी अलग जगह पे रहते हो तो आपको 1500 रुपये ऐड करके सैलरी में मिल जाएगा। वहाँ पे आपको बस की भी फैसिलिटी अवेलेबल है। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेके जाना है, जैसे कि आपका resume, Aadhaar card, PAN card, आपका ऑल क्वालिफिकेशन मार्कशीट, उसके बाद आपके 4 से 5 पासपोर्ट साइज फोटो, बैंक पासबुक की जेरोक्स आपको साथ में लेके जाने हैं। उसके बाद हम आगे बात करें तो 18 और 19 मार्च दो two thousand twenty three last date है, तो आपको 9 बजे से पहले जीपीसी बीकानेर जो हॉल है वहाँ पे कॉन्फ्रेंस हॉल में जाना है। 2 दिन का आपको टाइम निकाल के वहाँ पे जाना पड़ेगा, क्योंकि उसका इंटरव्यू थोड़ा लंबा हो सकता है। वहाँ मेरे को मेल में ये सारी चीज़ मेंशन हुई थी, उसलिए मैंने यहाँ पे भी मेंशन कर लिया है।
इसके बाद यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस कंपनी के बारे में मतलब कि ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसके बारे में कुछ गाइडलाइन लिखी गई है। जैसे कि आपका जीमेल अकाउंट नहीं है तो आप जीमेल अकाउंट एक बार क्रिएट करके उसके बाद ही फॉर्म को फिलअप करिए। आपने आईटीआई और डिप्लोमा बीटेक वाले इस जॉब को अप्लाई नहीं कर सकते और इस फॉर्म को भी फिलअप नहीं कर सकते हैं। उसके बाद हम आगे बात करें तो यहाँ पे और भी सारी चीज़ें जो लिखी है जो कि आपको ये फॉर्म को डेस्कटॉप या मतलब कि लैपटॉप या पीसी में ही फिलअप करना है, जैसे कि आपकी कोई गलती ना हो। एक बार मैं आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे ईमेल आईडी अपना डाल देना है। जैसे कि मैं एक ईमेल आईडी आपको यहाँ पे मेंशन करता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को एनवायरनमेंट नंबर में बहुत प्रॉब्लम होता था, उसलिए मैं यहाँ पे एक बार फिलअप करके दिखाऊंगा ना तो आपको वो उस डाउट को क्लियर हो जाएगा। मैंने यह डेमो जीमेल ही डाला है। यहाँ पे एक एनवायरनमेंट नंबर रहता है ना, वो आपका जो सारे रिजल्ट आते हैं ना उसी रिजल्ट के अकॉर्डिंग आपको डालना है। यहाँ पे आपको व्हाट्सअप नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो, जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट करना है, स्टेट सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको परसेंटेज जो भी है आपको यहाँ पे डालना है। मैं यहाँ पे आगे नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरे को सारी इंफॉर्मेशन फिल करना रहता है। लेकिन बहुत सारे लोगों का कमेंट आता था कि सर एनवायरनमेंट नंबर यहाँ पे जो लिखा हुआ था वो क्या होता है। तो एक चीज़ मैं थोड़ा दिखा देता हूँ। मेरा जो नंबर था सत्तर बासठ चालीस तीस, ये मेरा एनवायरनमेंट नंबर था। मैं थोड़ा जूम आउट जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने 2017 में डिप्लोमा में एडमिशन लिया था, वो है। यहाँ पे यहाँ पे मेरा ए जो टिकट नंबर था वो था यहाँ पे। तो ये ऐसा एक नंबर रहता है वो जिसको बोलते हैं हम एनवायरनमेंट नंबर, जो कि आपने जीटीयू से आपका डिप्लोमा किया है, गवर्नमेंट जीटीयू आपका लगता है, तो आपका एक ऐसा नंबर जो रहता है जो आपकी हर एग्जाम का जो आप मार्कशीट चेक करते हो और आपका एग्जाम में जो फॉर्म पे ऊपर यहाँ पे जो आपका नंबर रहता है उसको ही एनवायरनमेंट नंबर बोला जाता है। तो उस नंबर को आपको डालना है। तो यहाँ पे मैंने एक सारे लोगों की कमेंट आ रही थी उसलिए इस वीडियो में इसको मेंशन कर लिया है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नए वीडियो में नई जॉब वैकेंसी के साथ।